एक एट मैतमेटिक्स FSC पार्ट वन चेप्टर नंबर 12 जोके एप्लिकेशन आफ ट्रिग्ममेट्रिस से रिलेटिड है जिसमें कि आज हम जिन टॉपिक्स को डिस्कवर करेंगे उनमें सुलूशन आफ ट्राइंगल और एरिया आफ ट्राइंगल शामिल है ज्याद रहें कि ट्राइंगल जोके लोज्टक्र होती यस अब बिदर्विश्पर्स में इसको त्री टियप्स होती है उड और गश्रमें जिसमें अगर यह देना राइड एंगल ट्राइंगल ABC with राइड एंगल at B which one is true यहनिकर एक ऐसी ट्राइंगल हो जिसमें एक एंगल 90 डिग्री हो इसे हम राइट एंगल ट्राइंगल करते हैं अब इन में से कौन सी स्ट्रेट्मेंट जो है वो बिलकुल true है अब देखें यह बात हम आप और यह फर्स करी नगल 90 के मिने बनाया और और बैपेफागोरस सुरम हम जानते हैं कि जो हाइपाइटनेश साइड का स्कवेर होता है वह बाकी दो साइड से स्कवेर के सम के ब्रापर होता है इसका बतब यहाँ पर प्र्पेंडिकुलर स्क्वेर प्लस बे स्क्वेर आएगा अब चुके बी वर्टेक्स पर 90 का इंगल है इसका उतर बी वर्टेक्स के सामने जो साइड होती है जो के हमारे पास एक आप यूज समलने के प्रोपोजल एक आइडिया है कि हम जो वर्टेक्स होता है उसी के सामने उसी के समाल अलफाबेट से वो साइड रिप्रेजेंट कर देते हैं ठीक है तो यहाँ पर फिर बी स्क्वेर इस इक्वल टू चुके अगर यह साइड यह वर्टेक्स और यह ए हो तो फिर यह साइड ए बन जाएगी और यह सी स्कुरिधए प्लस Cworks के स्कूरेक्ट होता है मज़फ जतनी भी हमारी ट्राइंगल है चाहे बलीख हूं या राीट थे आंगल हूं उनके स्लॉशल हम ट्रिग्समेट्रिक जो रिडियो इंक्योन करते है ajust an gentleman जो बनी है वो तुमाम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटिटीज वो पैथागोरस स्रम की मदद से बनी है ठीक है जिनकों कि हम अब नेक्स्ट जो हमारे भी mcqs आएंगे उनमें वन बैवन जो हो डिसकस करेंगे हैं स्टुएंट्स हम नेक्स्ट mcqs सॉल्व करते हैं चिमनी 20 मीटर है स्टेंडिंग और टॉप आफ बिल्डिंग सब्टेंट्स एन एंगल फूस टेंजेंट इस सिक एक डिस्टेंस 70 मीटर फॉंदी फॉट आफ दी बिल्डिंग देन हाइट आफ दी बिल्डिंग जो हमने फैंड आउट करनी है अब देके यहा है ठीक है और फिर यह के जो सिफ सेवंटी मीटर उसके मुकाबले में दूर ग्राउंड पर पॉइंट लिया जा रहा है जबकि चिमनी जो हो बिल्डिंग की टॉप के उपर पड़ी है ठीक है तो फिर एंगल भी देखें तो जो टेंजेंट की उस एंगल पर वैलिव आ रह एक पिक्चर बनाऊं तो मैं यह कह सकता हूं कि अगर फर्स करें यह डिस्टेंस सैवंटी हो ठीक है और यह अगर बिल्डिंग की हाइट है इस तरह से यहां पर और फिसके ऊपर चिमनी जो हो रखी विए जिसकी अपनी हाइट 20 मीटर है ठीक है तो अब अगर इस बिल्डिंग की हाइट बहुत जएदा है चिमनी के मकाबले में बहुत जएदा है ठीक है एक रफ सी हमारे पास एक आईडिया अरहा है ठीक है अब हम इसे कैल्कुलेट भी करते हैं कि यह कितना एक एंगल भर यह तो चले हमने यहाँ पर मालूम नहीं करना लेकिन अब इस जो हाइट है इसको मालूम करते हैं इसे मैं फर्स कर लिता हूं कि ये एच है ठीक है यह नी आप्षेंस में जादा जो प्रपेंडीकुलर साइट की बेस साइट से ली जाती है और हम जानते एक राइट एंगल ट्रेंगल में वो साथ जो के बाते की सामने होती इसे परफेंदी आजीव साइडे जो इस bit प्लेस 20 बन अब देखेंगे 70 अगर 6 से मल्टीप्ला तो 420 आता है यानि 20 प्लस एच की वैल्यू 420 आ रही है और अगर इस 20 को दूसरी सब्सक्राइब किया जाए तो इस 20 में 420 में से माइनस हो जाएगा तो एच की वैल्यू में पास इन जो हाइट आफ विल्डिंग है इसकी वैल्यू सब्सक्राइब कर सकते हैं इसकी वैल्यू इन में से मतलब रिलेशन के बराबर होगी यह कह सकते हैं कि इसका फार्मूला कौन सा है है इन में से हम जानते कि प्रेइंग्ल का जो बेसिक फार्मूला होता है वो होता है जी हाप आफ-टांव्ड हांगल इंटो इस हाइट ठीक है यह फार्मूला जो कि मदें आप्ट्रैंग अरिया के है अब तमाम रिलेशन अम इसी फार्मूला हुआ से द्राइब य्लिस साइन आफ बीटा अब यह रिलेशन भी हमने ड्राइब किया था कि जब हमारे पास दो एंगल हो गिवन हो और एक साइड गिवन हो फिर हम इस फार्मॉला को यूज कर सकते हैं यह फार्मॉला हमारा बिल्कुल ठीक है अगर हम नेक्स्ट रेखें तो हाफ टाइम्स बी सी साइ इसमें अगर आप देखें तो जो दो साइड गिवन है एंगल जो वह हमने ट्राइब किया यह थी ठीक है नेक्स्ट अगर आप देखें तो यह रोस फार्मॉला करलाता है यह ऐसे रोन फार्मॉला करते हैं जिसमें के हम S जो के किसी भी ट्राइंगल की तीनों साइट का सम करके उसको 2 पर डिवाइड कर कर दिया जाता है तो यह S की वैलिवा आती है यानि टोटल जो ट्राइंगल की तीनों साइट का सम है यह परिमिटर आफ ट्राइंगल के लाएगा का हाफ करने ठीक है जो कैसे के फिलो फिर इसी तरह समसे एसमसे बी साइड एसमसे सी साइड मैं इन चारों का प्रोड़क्ट एक स्वेर उतिया जाए तब भी एरिया हासी होता है ट्राइंगल का और डी आप्शन है कि आल आप इस तो इसका मतलब कि यह फिर आप्शन जंबर जो डी है हमारा वो यहां पर एक बेस्ट आप्शन होगा नेक्स अमसी की हम साल्व करते हैं जो कि हाफ एंगल फार्मूला से रिलेटीड है कि वीच वन इस नाट ट्रू इनमें से एक जो है वो दुरूस्त नहीं है ठीक है जिसे अगर ए आप्शन देखें तो इसमें को अलफा एंगल गिवन है अलफा ओवर टूस का हाफ एंगल मतलब जो एक्वालजी प्लस माइनस टाइम स्क्वेर रूट आफ एस इंटू एस माइनस ए डिवाड़ेट वाइड़ वाई बीजी अब यह तो बिल्कुल ट्रू है हमने और इसी फार्मूला को ड्राइब किया थ कि तो तो फिर अगर ऀए वैल्यो उस पूट करेंगे ठीक है तमाम पॉस्वेरू रूट को सॉल्व करेंगगे तो हमें जो ऑस अलफा बायर टू पे एंगल की वमिलेगी वह एक्जेक्ट इसी मतलब वेल्यू के बराबर आई हिए जो कि बलकुल हमें हमारा आ तो अब यहां पर भी अगर हम देखें तो यह साइन जो है वो इसका आफ एंगल फार्मुला है तर्टीब बिल्कुल को साइन वाली यूस की गई यह कैसा है फिर एस माइनस बी ओवर एस जो के हम कहेंगे कि यह वह आप्शन जो है वो रॉंग है ठीक है चुके अगर आप दे इसको यह दिशोय望 का 000 को क्यों होते है क्यों खुछ और में अगर सफ तो आप लिए होन्तीय प्रस्यक्तर में माइन झाल यह तुक्तरों निजसर शने इन क्याएं हम इसको लिख सकते हैं साइन ऑवर यानि साइन टिर्वो मेट्रिक função और renail साइन टुर्णकिक्षन कि मैंकि likes & pris अगर अगर इनकी वैलिुस को हमें यही रिलेशन ही आपकर जो हाशिल होगा उप्शन व्हूरूं तो प्लस मैंने वह गोवाइब तो इसलिए हम एक जर्नल बात करें एक वल्ट होना चाहिए था जिस माइनस ए ठीक है एस माइनस बी इनका प्रोड़क्ट ठीक है ये नुम्रेटर में आएगा जिबके दी नॉम्रेटर में जो है हमारे पास वो ए और सी आएगा ठीक है यहां पर बलके एस माइनस मुझे बी लिख दिया मैंने चुके बी टाइंगल है सी आएगा ठीक है और डिवाड़ड़ बाई एसी तो यह बेसिकली जो है इसका वो बिल्कुल ठीक ऑप्शन बनता है जो के अगर हम इसको देखते हैं ठीक है तो इसी कैसे यह हमने यहां पर सॉल्व किया exclude करते हैं जी जिसमें के टू टू टाइमस एव डियल जो के अजा कए लिटा और की वाड़ड़ त सीर Gir braces कुल होगा क्या थी को साइन बीटा के एकवल होगा जापिर साइन बीटा यह फिर साइन अलपा की पाईवा के लिटा है तो चूके यह बात हम है book ज area of triangle हम इससा भी find कर सकते हैं कि अगर हमें दो साइड और इनके included angle given हो तो हम area find कर सकते हैं और उसके लिए जो हमने formula पढ़ रखा है वो था half time अब चुक्छे इद बी-सी की बात हो रही इसके अगर बी और सी side given हो तो फिर इनका included angle alpha angle बनता है तो यहां पर sign of alpha आएगा ठीक है अब अगर आप देखें तो हमाई पास यहां पर इसको अगर टू से multiply किया जाए तो यहां भी टू से multiply करेंगे तो फिर टू से क्या हो जाएगा divide हो जाएगा और फिर अगर यह जो बी-सी product है यह अगर multiply हो रहा है अगर right side left side पे आगे क्या हो जाएगा divide हो जाएगा यानि टू डेल ओवर बी-सी यह किसके एकवल आजाएगा यह एकवल टू साइन आफ एलफा के एकवल आजाएगा ठीक है तो यह इस ठीके से हमारा option नंबर जो बनता है साइन अलफा वला यह डी option बनता है ठीक है जो कि यहां पर हम कहेंगे कि एक बैस्ट आप्शन है इन तुमाम आप्शन में से बिल्कुल दुरूस्त आप्शन है जी अगर इस लास्ट M.C.Q को देखें तो इसमें इसता से बात की गई है कि इफ आर ट्राइंगल एबी सी इफ एई इस इकवल टू सेवन यानि अगर एक ट्राइंगल में हमारे पास एक साइट की लेंद सेवन यूनिट सो बी की लेंद जो नाइन यूनिट सो सी साइट की सी लेंद सेवन यूनिट सो और गयमा एंगल किया ठीक है अब देखें हम जो है वो लाफ को साइन्स भी यूस कर सकते चुक्क आल साइट कीवन घित अगर हूं फिर तो और वो किसके एकवल होता जी, a side square plus b side square, ठीक है, minus c side square, ठीक है, और जो ये answer आएगा, ये sum का, ठीक है, इसको divide किया जाएगा, two times of a, b के product से, ठीक है, अगर gamma angle हो, तो देखें, इसमें हमारे पास जो a की value है, वो कितनी आ रही है, वो 7 है, 7 का square और c भी 7 है, 7, 7 का square है, 49, 49 से cancel हो जाएगा, जबके b का square 81 आएगा, ठीक है, यहां मैं सिंपल 81 लिक रहा हूँ, जबके 2 को 7 से और 9 से अगर multiply किया जाए, यहां नाइन को अगर 7 से multiply किया जाए, तो यह हमारे बस 63 आता है, ठीक है, हम यहां पे चले calculator को use करते हैं जी, आप यह देख सकते हैं, स्क्रीन पर calculator, अब इसमें 9 को 7 से multiply करेंगे हम, ठीक है, और फिर जो answer आएगा, उसको 2 से, यह हमारे पास 126 answer आ जाता है, 126, अब अगर इस numbers को divide किया जाए, तो हमारे पास, क्या इसका answer आएगा, चलेंए, इसको भी हम calculate कर लेते हैं, साथ ही, इसको divide जो करना है, वो किस से करना है, जी, इसे हमने divide 126 से करना है, तो 126 यह divisor में है, हमारा answer आ रहा है, 0.6428, और अगर इस पे inverse ले लिया जाए, को साइन फंक्शन का, तो हमें गैमा एंगल भी मिल सकता है, जो के 49.99 जिसको अगर मैं राउंड अप करूं तो यह 50 डिगर भी बन जाता है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर हम कह सकते हैं, कि मैं पर जो gamma angle आया है, वो cause inverse of, यह जो value आई थी, 81 over 126, तो इसका answer जो है, वो 50 डिगरी अप्रॉक्सीमेट आ रहा है, प्रॉक्सीमेट ठीक है, तो यहाँ पर फिर जो option number C हमारा, वो बिल्कुल जो है, वो best option होजएगा, correct option होजएगा, जो कि बताई भी conditions के मताबिक हम इसको फिर मार्ग करते हैं,